Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको ये कार्डिगन बनाना सिखाऊंगी। इस ये मैंने वन ईयर के लिए बनाया है। उसमें जो यार्न यूज़ हुई है वो 200 ग्राम के अप्रॉक्स यार्न यूज़ हुई है। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए ये जो हम फ्रॉक बना रहे हैं इसके लिए मैंने जो यार्न ली है वो देखिए वर्धमान की बेबी सॉफ्ट यार्न है। तो देखिए अगर आप सेम यार्न सेम क्रोशिया लेते हैं तो ही आपका सेम नाप आएगा, नहीं तो थोड़ा बहुत अंतर तो आ ही जाता है। देखिए बेबी सॉफ्ट यार्न है वर्धमान की, और इसके लिए मैंने क्रोशिया लिया है थ्री एम एम का। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे बनाएंगे स्लिप नॉट और बनाएंगे सेवेंटी फोर चेन्स, ठीक है। वन टू थ्री फोर, तो मैं सेवेंटी फोर चैन बना लेती हूँ। तो देखिए ये सेवेंटी फोर चैन्स हमने बना ली हैं। और देखिए यहाँ से अब क्या करेंगे, वन टू थ्री चैन छोड़ेंगे और जो फोर्थ वाली है उसमें हम वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये जो चैन थ्री हमने स्किप की है ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम टोटल इलेवन चैन बनाएंगे। तो मैं इलेवन चैन बना लेती हूँ, ठीक है। इलेवन स्टिच बनाएंगे। चैन थ्री हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया और ये टू थ्री, तो इलेवन स्टिच बनाने हैं टोटल चैन थ्री को मिला के। तो देखिए ये इलेवन स्टिच हमने बना लिया। अब जो नेक्स्ट वाला है उसमें हम बनाएंगे वन डबल क्रोशिया, ये हमारा फर्स्ट कॉर्नर है। चैन वन और वन डबल क्रोशिया और बनाएंगे इसी में। अब इससे जो नेक्स्ट जो ट्वेल्व स्टिच है उसमें हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। तो मैं बना लेती हूँ। तो देखिए ये ट्वेल्व डबल क्रोशिया हमने ये कंधे के लिए बना लिए। अब जो नेक्स्ट वाला है इसमें हम सेकंड वाला कॉर्नर बनाएंगे, वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, चैन वन बनाएंगे और एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। अब देखिए ये हम बैक बनाएंगे तो बैक में हमें ट्वेंटी टू स्टिचेस बनाने हैं। यहाँ पे हमने इलेवन लिए हैं तो पीछे ट्वेंटी टू रहेंगे। तो ये मैं इनको ट्वेंटी टू स्टिचेस को बना लेती हूँ। तो देखिए ये ट्वेंटी टू स्टिच हमने यहाँ बना लिए हैं बैक के लिए। फिर देखिए नेक्स्ट वाले में हम कॉर्नर बनाएंगे, वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, चैन वन बनाएंगे और एक डबल क्रोशिया और यहीं पे बनाएंगे। अब देखिए ये फिर से हम दूसरा कंधा बनाएंगे तो इसमें फिर से ट्वेल्व डबल क्रोशिया बनाने हैं हमें। तो मैं बना लेती हूँ।
तो देखिए ये ट्वेल्व डबल क्रोशिया हमने कंधे के लिए बना लिए। इससे नेक्स्ट वाले में हम फिर से एक डबल क्रोशिया कॉर्नर बनाएंगे, one double crochet, chain one और वन डबल क्रोशिया। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास टोटल इलेवन स्टिच ही बचेंगे, तो सब में एक एक डबल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए अगर आपके कम बच रहे हैं तो आपको वापस उधेड़ना होगा, अगर आपके ज़्यादा हैं तो आप एक्स्ट्रा जो चैन होंगे उनको उधेड़ सकते हैं। तो आप एक्स्ट्रा बना के ही चलिए, कम मत बनाइए, ठीक है। स्टिचेस को आप ज़्यादा बना के चलिए चैन को, तो अगर ज़्यादा हो जाए तो आप यहाँ से हटा सकते हैं। तो इसको मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। अब देखिए सेकंड रो बनाएंगे। सेकंड रो बनाने के लिए जैसे हम सेकंड रो बनाएंगे वैसे ही हम आगे तक बनाएंगे, जब तक हमारी जितनी चेस्ट हमें चाहिए उतनी हो नहीं जाती, ठीक है। तो इसी तरीके से स्टार्ट करेंगे। चैन वन बनाएंगे और इस तरफ टर्न हो जाएंगे। चैन वन हमारा स्टिच नहीं है, आप फर्स्ट वाले स्टिच में ही एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। चैन वन स्टार्ट करने से क्या होता है, हमारे जो एंड्स हैं वो बिल्कुल स्ट्रेट आते हैं, इस तरीके से स्ट्रेट आएगा ये, और आपको स्टिच ढूंढने में भी प्रॉब्लम नहीं होगी फर्स्ट और लास्ट। अब यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए चैन वन के स्पेस तक आ जाएंगे, ठीक है। फर्स्ट वाला चैन वन का स्पेस है, यहाँ तक बना लेंगे। तो देखिए यहाँ तक हमने स्टिच बना ली। अब देखिए जैसे पहले हमने बनाए थे इलेवन थे हमारे पास यहाँ पे, उसके बाद हमने कॉर्नर बनाया था, अब हमने यहाँ बनाए हैं तो ये ट्वेल्व हो गए और ये चैन वन का स्पेस है, ठीक है। ये जो हमने one double crochet, chain one, one double crochet बनाया था, तो इसके जो फर्स्ट वाला स्टिच है इस पर भी हमने एक डबल क्रोशिया बनाया है। अब यहाँ पे जो चैन वन का स्पेस है इसमें हम बनाएंगे one double crochet, chain one और वन डबल क्रोशिया, ठीक है। और फिर नेक्स्ट वाले स्टिच से ही हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाना शुरू कर देंगे। फिर यहाँ से यहाँ तक बनाएंगे, फिर यहाँ तक, फिर चैन वन के स्पेस में one double crochet, chain one, one double crochet बनाएंगे। बनाते हुए मैं रो के लास्ट में आ जाती हूँ। तो ये देखिए सेकंड रो बनाते हुए हम यहाँ लास्ट में आ गए। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है कि जो चैन थ्री हमने बनाया था ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया था, मैंने आपको पहले कहा भी था। तो आपको इस पर स्टिच और बनाना है, तो आप ध्यान रख लीजिएगा कि आपकी ये, ये जो चैन वन और ये फर्स्ट डबल क्रोशिया, इसके बाद से हमारे पास टोटल ट्वेल्व स्टिच होने चाहिए। One two three four five six seven nine ten eleven और ये ट्वेल्व, ठीक है। बस यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है। अब आगे से जब क्या हम बनाएंगे तो क्या करेंगे, चैन वन बनाएंगे और इस तरफ टर्न हो जाएंगे और फर्स्ट वाले स्टिच में ही एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। रो सेकंड वाली ही रहेगी। लास्ट में आपको बस ध्यान रखना है कि आपको लास्ट वाला स्टिच यहाँ आराम से दिख रहा है, ये देखिए ये स्पेस आपको दिखेगा, तो आप यहाँ पे एक स्टिच बना देंगे लास्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर, ठीक है। तो हर रो में हमारा यहाँ पे एक स्टिच बढ़ रहा है, ट्वेल्व हैं, फिर थर्टीन हो जाएंगे, फिर फोर्टीन हो जाएंगे एक एक रो में। एक तो ये आप यहाँ के साइड के ध्यान रखिएगा, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे ही कम ज़्यादा होते हैं।
तो इसी तरीके से हम ये देखिए यहाँ पे आराम से स्पेस दिख रहा है, जब लास्ट में जब भी आएंगे तो यहाँ पे एक स्टिच बनाएंगे। तो इसी तरीके से सेकंड वाली रो को हमें बार बार रिपीट करना है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक बनाएंगे, यहाँ से वापस आएंगे, टर्न होंगे और वापस आएंगे। तो ये मैं बना लेती हूँ, जितने हम बनेंगी रो फिर आपको आगे बताऊँगी। तो देखिए यहाँ पे हमने ये ट्वेल्व रो बना ली हैं। अब देखिए इसको यहाँ से हम नापेंगे, ये यहाँ से इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक डबल में हमने इसको रखा हुआ है। तो ये यहाँ पे हमें टेन इंचेस होना चाहिए वन ईयर के लिए डबल में। तो हमारा ये वैसे तो देखिए टेन इंच के करीब ही हो रहा है, लेकिन ये क्या है थोड़ा जब कॉर्नर हमारे इस तरीके से बनाते हैं तो ये थोड़ा सा वापस इस तरीके से आते हैं। तो अभी आप थोड़ा सा इस तरीके से खींचेंगे तो ये टेन इंचेस हो रहा है। ये देखिए टेन इंचेस हो रहा है। तब भी हम यहाँ पे एक दो चैन बना देंगे जिससे चेस्ट इंक्रीज़ हो जाएगी। ये ट्वेल्व रो हमने बना ली है, अब थर्टीन वाली रो बनाएंगे। चैन वन बनाएंगे, इस तरफ टर्न हो जाएंगे। फर्स्ट वाले स्टिच में ही एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यहाँ से हम हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए ये जो फर्स्ट चैन वन का स्पेस है यहाँ तक आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ से चैन वन के स्पेस तक आ जाएंगे। तो देखिए ये हमने यहाँ से स्टार्ट की थी, थर्टीन वाली रो है, यहाँ तक बना ली है। अब जो चैन वन का स्पेस है इसमें हम वन डबल क्रोशिया बनाएंगे और देखिए चैन वन बनाएंगे, इससे हमारी थोड़ी सी चेस्ट बढ़ जाएगी। और देखिए यहाँ नेक्स्ट चैन वन के स्पेस में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए थर्ड वाले चैन वन के स्पेस में आ जाएंगे। तो देखिए ये थर्ड वाला हमारा चैन वन का स्पेस है, तो एक डबल क्रोशिया हम यहाँ बनाएंगे, चैन वन बनाएंगे और ये फोर्थ वाला चैन वन का स्पेस है इसमें एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए लास्ट में आ जाएंगे। तो देखिए फ्रंट इसको हम ये बना ली है रो लास्ट तक। अब आपको यहाँ से लेके यहाँ तक आप नापेंगे तो टेन इंचेस है। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, चेस्ट की टेन से थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, तो आप यहाँ पे मैंने ट्वेल्व रो के बाद यहाँ पे आर्म होल और बॉडी पार्ट डिवाइड कर दिए हैं। आप एक रो और बना लीजिए और उसके बाद आर्म होल और बॉडी पार्ट डिवाइड कीजिए तो थोड़ी सी चेस्ट बढ़ जाएगी। और देखिए फ्रंट, आपको फ्रंट कौन सा है ये देखने के लिए आप फर्स्ट रो को चेक करेंगे। फर्स्ट, फर्स्ट जो रो जो है जिसमें हमारी ज़्यादा फिनिशिंग है वही हमारा फ्रंट है। ठीक है, अब फोर्टीन वाली, सॉरी हाँ फोर्टीन वाली रो बनाएंगे।
तो देखिए फोर्टीन वाली रो बनाएँगे तो फोर्टीन और फिफ्टीन में देखिए हमें क्या करना, हर एक स्टिच में एक एक स्टिच ही बनाना है। चैन वन बनाएँगे, इस तरफ टर्न हो जाएंगे, फर्स्ट वाले स्टिच में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे और जो चैन वन का स्पेस है बीच में उसमें भी एक डबल क्रोशिया हमें यहाँ पे बनाना है, ठीक है। तो ये 14 और 15 वाली रो में हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनेगा। तो मैं इसको बना लेती हूँ। अब देखिए फोर्टीन फिफ्टीन हमने बना ली, हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाया। आप सिक्सटीन वाली बनाएंगे, चैन वन बनाएंगे, इस तरफ टर्न हो जाएंगे, फर्स्ट वाले स्टिच में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और देखिए जो सेकंड वाला है इसमें टू डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए नेक्स्ट में वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इससे नेक्स्ट में टू डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से इसको लास्ट तक बना लेंगे। बस इस रो में ही हम स्टिच इंक्रीज़ करेंगे, उसके बाद कोई स्टिच इंक्रीज़ नहीं करना है। हर एक रो में, हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएंगे हम इससे बाद वाली रो से, ठीक है। तो देखिए ये हमने सिक्सटीन वाली रो पूरी कर ली है, एक दो एक दो स्टिच करके बनाए हैं। अब ये सेवनटीन वाली रो है, चैन वन बनाएंगे और इस तरफ टर्न हो जाएंगे और यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया ही बनाना है। अब यहाँ नीचे तक हम हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे जितना हमें घेर चाहिए वहाँ तक, ठीक है। तो मैं बना लेती हूँ, फिर आपको आगे बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पे हमने टोटल यहाँ से लेके टोटल थर्टी रो बनाई हैं, ठीक है। तो इतनी ही हमें चाहिए। यहाँ पे हमारा इसका जो घेर है वो एट इंच के करीब हो रहा है, आर्म होल से यहाँ से लेके यहाँ तक एट इंच के करीब हो रहा है। तो देखिए अब हम नीचे का बॉर्डर बनाएंगे। तो ये रो हमारी यहाँ ख़त्म हो रही है थर्टी वाली, चैन वन बनाएंगे, इस तरफ टर्न होंगे, फर्स्ट वाले स्टिच में एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। अब देखिए यहाँ से वन टू थर्ड दो स्टिच छोड़ेंगे और जो थर्ड वाला है इसमें हम फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे। One two three four five. अब देखिए यहाँ से दो स्टिच छोड़ेंगे और थर्ड वाला है उसमें एक सिंगल स्टिच बना देंगे। फिर यहाँ से दो स्टिच छोड़ेंगे और यहाँ पे हम थर्ड वाले में फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे। One two three four five. यहाँ से दो स्टिच छोड़ेंगे, वन टू और थर्ड वाले में सिंगल स्टिच बना देंगे। इस तरीके से हम ये नीचे नीचे का बॉर्डर बना लेती हूँ मैं, यहाँ नीचे तक दूसरी साइड आ जाती है यहाँ पे बनाते हुए।
तो देखिए ये लास्ट वाला बॉर्डर बनाते हुए हम यहाँ लास्ट में आ गए। यहाँ पे देखिए हमें इसे यहाँ पे एक आध स्टिच आगे पीछे करके सिंगल स्टिच बना के हमें इस रो को यहीं ख़त्म करना है, जिससे हमारा दोनों तरफ सेम आए। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ से ये वाली जो रो है इसको छोड़ेंगे और देखिए ये सेकंड वाली रो है, इसमें हम बनाएंगे सेवन डबल क्रोशिया। पहले हम फाइव बना रहे थे, अब सेवन बनाएंगे। वन टू, यही हमारा बटन होल हो जाएगा। ठीक है, एक तरफ बटन लगेंगे, एक तरफ काज रहेंगे। Three four five six seven. अब देखिए यहाँ से ये ही छोड़ेंगे और ये नेक्स्ट वाली जो रो है इसमें हम सिंगल स्टिच से इसको अटैच कर देंगे, इस तरीके से आएगा। तो ये एक तरफ हमारे इसमें एक तरफ बटन लग जाएंगे, एक तरफ इसमें ये देखिए ये इस वाला स्पेस काज हो जाएगा। फिर देखिए ये वाली लाइन छोड़ेंगे और जो नेक्स्ट वाली है इसमें हम फिर से सेवन डबल क्रोशिया बनाएंगे। आपको ध्यान रखना है जितने पैटर्न आपके इस तरफ आ रहे हैं उतने ही उस तरफ आने चाहिए। One two three four five six seven, ये हमारी फ्रंट का बॉर्डर है। अब ये वाला रो छोड़ेंगे और नेक्स्ट वाली में हम इसको सिंगल स्टिच से अटैच कर देंगे। इस तरीके से बनाते हुए मैं यहाँ गले तक आ जाती हूँ। ठीक है, तो देखिए ये बनाते हुए हम यहाँ लास्ट वाले पे आ गए हैं। तो यहाँ पे सेवन नहीं, हम यहाँ पे नाइन ये डबल क्रोशिया बनाएंगे, जिससे ये गोल घूम जाएगा इस तरफ की तरफ। ठीक है, एट और ये हमने नाइन बना दिए। अब यहाँ से वन टू स्टिच छोड़ेंगे, थर्ड वाले पे सिंगल स्टिच बनाएंगे। अब जैसे हम नीचे की तरफ कर रहे थे वैसे ही यहाँ पे करेंगे। ठीक है, यहाँ से ये हमने वन टू छोड़े, थर्ड वाले में five double crochet, one two three four five. यहाँ से दो स्टिच छोड़ेंगे, वन टू और थर्ड वाले में सिंगल स्टिच बनाएंगे। फिर यहाँ से वन टू थर्ड वाले में फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये गले पे हम बना रहे हैं। ठीक है, थ्री फोर फाइव, दो स्टिच छोड़ेंगे, वन टू, और थर्ड वाले में सिंगल स्टिच बनाएंगे। इस तरीके से बनाते हुए गले की दूसरी तरफ आ जाते हैं, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ आ गए। अब यहाँ पे हमारे पास दो स्टिच बच रहे हैं, नॉर्मली नहीं बचेंगे, लेकिन आपको यहाँ पे स्टिच एडजस्ट करने पड़ेंगे। यहाँ आप जैसे हम दो छोड़ रहे हैं तो आप एक छोड़ दीजिए कहीं पे, ठीक है। तो ये स्टिच इस तरीके से एडजस्ट हो जाएंगे। थोड़ा सा हमें, क्योंकि ये बिल्कुल परफेक्ट आपके स्टिच आए ये तो हो नहीं सकता, तो आपको थोड़ा सा एडजस्ट करके काम करना होता है। तो यहाँ से देखिए हम ये दो स्टिच छोड़ेंगे, ये सामने की तरफ ये वाला स्टिच है जो, ये देखिए इसमें यहाँ पे हम फिर से यही वाला पैटर्न, ये वाला पैटर्न हम जो सेवन डबल क्रोशिया बनाए थे, तो पहले में हम बनाएंगे नाइन डबल क्रोशिया। तो ये सामने की तरफ यहाँ पे हम इस तरीके से नाइन डबल क्रोशिया बनाएंगे। वन, जिससे ये राउंड में हो जाएगा, two three four five six seven eight nine. अब यहाँ से ये वाला स्पेस छोड़ेंगे और इससे नेक्स्ट वाले में सिंगल स्टिच बना देंगे। तो ऐसा कॉर्नर उस तरफ भी है, ऐसा कॉर्नर इस तरफ भी आ गया। अब देखिए फिर ये नेक्स्ट वाला स्टिच छोड़ेंगे और इससे नेक्स्ट वाले जो डबल क्रोशिया की रो है इसमें हम सेवन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो जैसे हम उस तरफ बना रहे थे वैसे ही बनाना है। One two three four five six seven. अब देखिए अगर आपने थर्टी रो ही बनाई है इसमें आपने जो लेंथ में, तो आपके ये फ्रंट फ्रंट से आएगी ये वाली रो। अगर आपने थर्टी टू बना दी, सॉरी थर्टी वन बना दी, तो फिर ये आपकी अंदर की तरफ से आएगी, लेकिन आपको ये फ्रंट से ही बनाना है, अंदर की तरफ से नहीं बनाना, नहीं तो फिनिशिंग नहीं आएगी। तो अगर आपको रो बढ़ानी है तो आप थर्टी टू बनाइएगा, कम मत बनाइएगा। अब ये वाला स्पेस छोड़ेंगे, इससे नेक्स्ट वाले में सिंगल स्टिच बना देंगे। इसी तरीके से बनाते हुए मैं नीचे की तरफ आ जाती हूँ। तो देखिए हमने यहाँ से बनाना स्टार्ट किया था, यहाँ से पूरे में बनाते हुए वापस यहीं पे आ गए हैं। ये सेवन डबल क्रोशिया हमने बना लिए। अब देखिए स्टार्टिंग में जब हमने एक सिंगल स्टिच बनाया था यहाँ पे, इसमें हम इसको स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। स्टार्टिंग में हमने एक सिंगल स्टिच बनाया था यहाँ पे, इस ठीक है, इसको धागे को मैं हटा देती हूँ यहाँ से। अब हम स्लीव बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे ये हम स्लीव बनाएंगे। तो स्लीव के लिए देखिए यहाँ पे मैंने ये जो बीच वाला स्टिच है हमारा, चैन वन हमने बनाई थी, उसमें जो बीच वाला स्टिच बनाया था इसमें हमें, इसमें हमने धागे को ज्वाइन किया है। अब धागे को यहाँ से इस तरीके से आगे की तरफ लेंगे, चैन वन बनाएंगे और देखिए ये वाला स्टिच, ये जो लंबा स्टिच है ये यहाँ पे एक आपको डबल क्रोशिया आएगा, तो इसके बीच में से आपको स्टिच उठाना है इसको, और देखिए इससे नेक्स्ट वाला जो स्पेस है ये वाला, यहाँ पे स्टिच डाल के हमें इन दोनों को एक करना है। अब यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए इस तरफ आ जाएंगे। यहाँ पे भी हमें दो स्टिच को एक करना रहेगा लास्ट में, ठीक है। बनाते हुए आ जाती हूँ मैं यहाँ। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमने यहाँ पे थर्टी सेवन स्टिच हो गए हैं। ये दो स्टिच को हमने किया था, अब ये लास्ट वाला थर्टी एट स्टिच, जैसे हमने वहाँ पे दो को एक किया था वैसे ही हमें यहाँ करना है। ये वाला जो स्पेस है, सॉरी ये वाला स्पेस है, यहाँ से स्टिच उठाएंगे, दो में से निकालेंगे, फिर जो लंबा स्टिच है हमारा यहाँ पे इसमें से स्टिच उठाएंगे और ये यहाँ पे इन दोनों को एक कर देंगे। बस आपको ध्यान रखना है, आपने ये देखिए यहाँ चैन वन के स्पेस में और उसको उससे नेक्स्ट वाले स्टिच को एक किया है, तो यहाँ भी आपको सेम ही रखना है। अब देखिए ये जो ये फर्स्ट वाला जो डबल क्रोशिया हमने दो स्टिच को एक किया था, इसके ऊपर इसको स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। चैन वन बनाएंगे और इस तरफ टर्न हो जाएंगे। आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब देखिए ये, ये हमारा फर्स्ट यहाँ पे एक स्पेस है, नेक्स्ट वाले स्टिच से हमें हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाना। इसमें हम स्टिच नहीं कम करेंगे, थर्टी एट स्टिच हैं तो थर्टी एट ही रहेंगे। यहाँ से बनाते हुए मैं यहाँ आ जाती हूँ। आपको यहाँ थोड़ा लास्ट में ध्यान रखना है स्टिच कैसे आपको कहाँ बनाना है लास्ट वाला, ये मैं आपको बताऊँगी और आपको स्टिच की काउंटिंग रखनी है। तो देखिए स्लीव की सेकंड वाली रो बनाते हुए हम वापस यहाँ आ गए। अब देखिए यहाँ पे हमने पिछली वाली रो में स्लिप स्टिच बनाया था, तो यहाँ पे आपको स्टिच बनाना है। इसी तरीके से आपको ध्यान रखना है स्टिच देखिए किस तरीके से बनाना है, एक बार और बता देती हूँ। अब यहाँ पे हमने फर्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर स्लिप स्टिच बनाया, ठीक है। तो आते वक्त यहाँ पे हमें स्टिच बनाना है। अब चैन वन बनाएंगे और इस तरफ टर्न हो जाएंगे और देखिए नेक्स्ट वाले स्टिच से, यहाँ से नहीं नेक्स्ट वाले से, और आते वक्त यहाँ पे बनाएंगे। इसी तरीके से इसकी स्लीव की लेंथ मैं पूरी कर लेती हूँ, फिर आपको आगे इसमें जो पैटर्न बनाना है वो बता दूँगी, ठीक है। थर्टी एट स्टिच होने चाहिए, काउंटिंग रखिएगा। तो देखिए ये स्लीव में हमने यहाँ से लेके यहाँ तक फोर्टीन रो बना ली है। अब लास्ट वाली रो बनाएंगे तो आपको ध्यान रखना है ये वाली रो हमें फ्रंट से ही बनानी है, अंदर की तरफ से नहीं बनानी है।
तो देखिए यहाँ पे हमने इसको स्लिप स्टिच से अटैच किया है। चैन वन बनाएंगे, इस तरफ टर्न हो जाएंगे और देखिए ये नेक्स्ट वाले स्टिच में एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। अब यहाँ से दो स्टिच छोड़ेंगे, वन टू, और जो थर्ड वाला है इसमें हम फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे। One two three four five. फिर यहाँ से दो स्टिच छोड़ेंगे, वन टू, और थर्ड वाले में सिंगल स्टिच बना लेंगे। इसी तरीके से बनाते हुए लास्ट में आ जाऊँगे। तो देखिए ये रो के लास्ट में आ गए। यहाँ पे हमारे पास one two three four stitch बचे हैं। तो हम क्या करेंगे, वन टू थ्री छोड़ेंगे और फोर्थ वाले में एक सिंगल स्टिच बना देंगे और लास्ट वाले में ये जो फर्स्ट सिंगल स्टिच है इसमें एक स्लिप स्टिच बना देंगे। इस तरीके से हम ये धागे को यहाँ से सॉरी काट देंगे। तो ये हमारी स्लीव हो गई। अब ये जो धागे हैं इनको अंदर की तरफ स्टिचेस में डाल देंगे। अब देखिए मैं आपको फ्लावर बनाने बता देती हूँ। ये हम फ्लावर बनाएंगे जो इसमें लगाएंगे। तो देखिए फ्लावर बनाने के लिए यहाँ पे हम सबसे पहले इस तरीके से स्लिप नॉट बनाएंगे, इसको यहीं पे पकड़ लेंगे, ठीक है। इसको खींचता नहीं है, सॉरी। अब देखिए चैन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री, दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू। अब चैन टू बनाएंगे, वन टू, और यहाँ पे स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। फिर चैन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री, और टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू, चैन टू बनाएंगे, वन टू, और यहाँ पे स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। इस तरीके से हमें फाइव पेटल बनानी है। तो मैं ये फाइव पेटल बना लेती हूँ। तो देखिए ये हमने फाइव पेटल बना ली हैं। अब देखिए यहाँ पे लास्ट ये स्लिप स्टिच अब बना लिया है। अब ये यहाँ से हम इस धागे को इस तरीके से ये धागे में से इस तरीके से निकाल देंगे। और ये जो हमने ये लास्ट ये हमने जो लूप बनाया था उसमें जो एक्स्ट्रा यार्न थी उसको इस तरीके से पकड़ के खींच देंगे, ठीक है। तो ये इस तरीके से फ्लावर बन जाएगा। और ये जो यार्न है इनको पीछे की तरफ यहाँ पे नॉट कर देंगे और इनसे ही हम इसको सिल भी देंगे। तो मैं इसकी फिनिशिंग करके इसमें बटन लगा के और फ्लावर लगाने के बाद फिर आपको पूरा बना के दिखाती हूँ कि ये किस तरीके से आ रहा है बनने के बाद।
तो देखिए ये कार्डिगन मैंने पूरा कर लिया है। यहाँ पे ये तीन तीन फ्लावर बना लगा दिए हैं और देखिए इसी में हमने बटन वो बटन्स लगा दिए हैं। यहाँ पे मैंने तीन लगाए हैं, आप चाहें तो और भी लगा सकते हैं। तो देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने स्लीव में रो बनाई है वो फोर्टीन नहीं सिक्सटीन बनाई है, उसके बाद पैटर्न बनाया है। थोड़ा काउंटिंग में कंफ्यूजन हो गया था। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.